Hi everyone, I am Priyanka और आज मैं club factory के शूज़ का रिव्यू करूंगी। वैसे तो club factory बहुत ही फेमस है अपनी ज्वेलरी और फुटवियर के लिए, तो आज मेरे पास भी एक फुटवियर है आपको दिखाने के लिए, जो कि shoes cum sandal cum wedges भी आप कह सकते हैं। बाकी मैंने इसे ओपन कर लिया है और ओपन होने के बाद इसे एक बार धुल भी लिया है। ये उतने ही कंफर्टेबल है जितने ये धुलने से पहले थे। इनके किसी भी साइज़ में भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
और बाकी जो इसकी जो प्राइस है
वो थाउजेंड प्लस है। और बाकी अगर आपको इस शूज़ को लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
शूज़ की जो प्राइस है वो प्लस माइनस होते रहते हैं, सो आप उसी के अकॉर्डिंग ऑफर्स में ही लीजिएगा।
ये जो शूज़ हैं आपको club factory में थ्री कलर्स में मिलेंगे, grey, black and baby pink. और इसका जो club factory पे नाम है women's platform sandal peep toes fashion shoes. और ये लेसेस के साथ आता है और इसकी हील्स भी काफ़ी अच्छी हैं। तो चलिए अब हम इसे देखते हैं फाइनली ये कैसा दिखता है। ये बॉक्स की पैकेजिंग में आया था बट मेरे पास वो नहीं है, सो ये ऐसे दिखते हैं। सी, देखने में ही इसकी क्वालिटी पता चल रही है और बहुत ही ब्यूटीफुल ये शूज़ हैं और इनकी हील्स भी काफ़ी अच्छी है। देखिए इसकी जो हील्स है वो पूरे मेरे एक उंगली के बराबर है और जो साइड पे मेंशन है वो एट सेंटीमीटर मेंशन है। बाकी ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। एंड ये जो इसके इसके ऊपर का कपड़ा है वो विस्को से बताया है, हल्का सा वेलवेटी लग रहा है और आगे से ये ओपन है। साइड में जो ये इसके डिज़ाइन है ये भी बहुत अच्छा लुक दे रहे हैं। और जो साइड में ये जो दो छोटे-छोटे बटन्स है वाइट कलर के, ये इसके लुक को और एनहेंस कर रहे हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव दिख रहे हैं। अंदर की साइड ये सिल्वर कलर से हैं। उन गर्ल्स के लिए जिनकी हाइट बहुत छोटी है लेकिन वो हील्स नहीं पहन पाते, तो ये हील्स बेस्ट है। और जितनी लंबी ये हील्स है उतनी ही अच्छी इसकी क्वालिटी है और कंफर्टेबल तो ये बहुत ही ज़्यादा है। जो इस सैंडल का सोल है वो रबड़ का है और जो इसकी प्राइस है वो exact one thousand triple two point eight three पैसे,
बारह सौ तेईस रुपये का है। बट कंफर्टेबल के अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा है। So this is a very big thumbs up from my side.
I know इसका प्राइस जो है वो थोड़ा ज़्यादा है, बट इस शूज़ की जो क्वालिटी है, डिज़ाइन है, वो आपको कहीं लोकल मार्केट में नहीं मिलेगा। और मेन बात जो इसकी फिटिंग है वो बहुत ही प्यारी है और जो शूज़ का साइज़ है वो बिल्कुल सेम है और आप इसे हर आउटफिट के साथ पहन सकते हैं। Thanks for watching.